डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का CITY Montessori SCHOOL Siwan के इस यूट्यूब चैनल पर आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें मैं आप सभी को Class-10 BTC के बायोलॉजी का पहला चैप्टर जैव प्रक्रम का पहला यूनिट पोषण का रिवीजन कराऊँगा। सबसे पहले देखते हैं जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम के बारे में हम बताएँगे वे सभी प्रक्रम जो संयुक्त रूप से जीव के अनुरक्षण का कार्य करते हैं जैव प्रक्रम कहलाते हैं। जैव प्रक्रम का एग्जाम्पल हम बता सकते हैं पोषण, श्वसन, वहन यानी कि परिवहन और उत्सर्जन इत्यादि। ठीक है, अब देखो पोषण का डेफिनेशन क्या बताएँगे, भोजन को ग्रहण करना, पचे हुए भोजन को अवशोषित करना और शरीर के द्वारा अनुरक्षण के लिए उसका उपयोग करना यानी कि बचे हुए भोजन का उपयोग करना ही कहलाता है पोषण। पोषण के आधार पर जीवों को दो प्रमुख वर्गों में या समूहों में जो है बांटा गया है और वो दो समूह हैं स्वपोषी जीव और विषमपोषी या परपोषी जीव। उसको समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा स्वपोषी पोषण क्या होता है और विषमपोषी पोषण क्या होता है। स्वपोषी पोषण के बारे में बताया जाएगा, पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपने आसपास के वातावरण में उपस्थित सरल अजैव पदार्थों जैसे कि CO2, पानी, सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन स्वयं तैयार करता है, खुद तैयार करता है। ऐसे तरीका को हम लोग बोलते हैं स्वपोषी पोषण और ऐसे जीव को बोलते हैं हम लोग स्वपोषी जीव, जैसे कि हरे पेड़ पौधे इसके अंतर्गत में आएँगे। दूसरा है विषमपोषी पोषण, तो इसके बारे में बताया जाएगा पोषण का वह तरीका जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार नहीं कर सकता, नहीं बना सकता, बल्कि अपने भोजन के लिए वह अन्य जीवों पर निर्भर करता है। तो ऐसे तरीका को बोलते हैं हम लोग विषमपोषी पोषण और ऐसे जीव को बोलते हैं हम लोग विषमपोषी जीव, जैसे कि मनुष्य हो जाएगा और दूसरे जंतु इसके अंतर्गत आ जाएँगे। स्वपोषी पोषण के अंतर्गत एक बात आप लोग ध्यान रखना कि स्वपोषी पोषण हरे पौधों में तथा कुछ बैक्टीरिया में होता है जो कि प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। तो अब जानेंगे हम लोग कि प्रकाश संश्लेषण होता क्या है। प्रकाश संश्लेषण के बारे में आप लोग बता सकते हो कि यह वह प्रक्रम है जिसमें स्वपोषी के द्वारा बाहर से लिए गए पदार्थों को संचित ऊर्जा के रूप में बदला जाता है या फिर बदलता है ये खुद ये प्रक्रिया। अब वो पदार्थ कौन से हैं, तो वो जो पदार्थ हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और जल के रूप में बाहर से लिए जाते हैं, जो कि सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के रूप में बदल दिए जाते हैं, परिवर्तित कर दिए जाते हैं। एक समीकरण है प्रकाश संश्लेषण का जो कि कई बार एग्जाम में पूछा गया और पूछा जाएगा भी, तो इसको आप लोग कंठस्थ कर लीजिएगा। और वो है कि कार्बन डाइऑक्साइड प्लस पानी यानी कि वाटर, क्लोरोफिल और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ग्लूकोज, ऑक्सीजन और पानी बनाते हैं। तो यही आपका जो समीकरण यहाँ पे आपको दिख रहा है ये है आपका प्रकाश संश्लेषण का समीकरण, यानी कि six C O two plus twelve H two O In the presence of sunlight and chlorophyll yields यानी कि देता है C six H twelve O six यानी कि glucose plus six O two यानी कि oxygen plus six H two O यानी कि पानी वाटर ओके तो ये आप लोगों को समीकरण ध्यान में रखना है। अब आप चल, हम लोग चलते हैं जानने कि प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन कौन से कच्ची सामग्री हमें ज़रूरत पड़ती है, यानी कि हमें कहने का सेंस मेरा है कि पौधों को या फिर जो प्रकाश संश्लेषण करते हैं उनको कौन कौन से सामान का आवश्यकता पड़ता है। तो चार चीज़ें उनको ज़रूरी पड़ता है और वो चार चीज़ें हैं सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड जो कि स्थलीय पौधे वायुमंडल से प्राप्त करते हैं और जल। जल जो है स्थलीय पौधे जड़ों के द्वारा मिट्टी से प्राप्त करते हैं। तो ये चार चीज़ें ऐसी हैं जो कि पौधों के, पौधों को जो है या फिर वैसे कोई भी जीव जिनको कि प्रकाश संश्लेषण करना रहता है उनको ये चारों चीज़ें ज़रूरी होती हैं। अब प्रकाश संश्लेषण के दौरान में कौन कौन से घटनाएँ घटित होती हैं ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला घटित घटना है क्लोरोफिल के द्वारा सूर्य से जो प्रकाश ऊर्जा निकलता है उसको अवशोषित करना, और दूसरा घटना है कि जो प्रकाश ऊर्जा उसने अवशोषित किया है उसको रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना और जल के अणुओं को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में अपघटित करना, तोड़ना। जब ये हो जाता है तो तीसरा और लास्ट घटना, लास्ट जो घटना घटित होता है वो है कार्बन डाइऑक्साइड का हाइड्रोजन के साथ में रिएक्शन करना और कार्बोहाइड्रेट में जो है कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होना, ठीक है, रिडक्शन होना, ओके। तो ये तीन घटनाएँ जो है प्रकाश संश्लेषण के दौरान में घटती हैं, आपको ध्यान रखना है। अब रंध्र जो कि बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है प्रकाश संश्लेषण में, इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखो रंध्र जो है वो क्या है, पत्तियों की जो सतह होती है उसके ऊपर बहुत सारे छोटे छोटे छिद्र होते हैं और उन्हें ही हम लोग रंध्र कहते हैं। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि रंध्र क्या होता है। अब ध्यान दो रंध्र का काम क्या है। रंध्र का जो है दो मुख्य काम होता है। पहला है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान जो है इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है, और दूसरा काम है कि वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया में जल रंध्र से ही बाहर निकलता है। और रंध्र का जो है यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाया गया, आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर दो ठो जो है आपको सेल दिखाई दे रहा है जो कि सेम की आकृति का है। जैसे कि मैं यहाँ पे ड्राइंग करके भी बता रहा हूँ, यहाँ पे डायग्राम आप लोग देख सकते हो, ये जो है सेम के जैसा एक मैंने बीज बनाया है, और दूसरा यहाँ पर जो है एक और सेल आप लोग देख सकते हो जो कि सेम के जैसा ही है, ठीक है। तो इन ये जो है दोनों गार्ड सेल है, यानी कि द्वार कोशिकाएँ हैं, ठीक है। अब इन दोनों द्वार कोशिकाओं के बीच में जो यहाँ पे एक खाली जगह बच रहा जा रहा है, तो इसी खाली जगह को हम बोलते हैं रंध्र छिद्र, यानी कि एस्टोमेटा, ठीक है। अब ये एस्टोमेटा जो है ओपन होता है यानी खुलता है, और ये क्लोज होता है यानी कि बंद होता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि इसके अंदर में गैस जाते हैं और बाहर निकलते हैं। तो इस तरीके से जो है ये अधिक गैसों का आदान प्रदान करता है, साथ ही साथ जो है ये वाष्पोत्सर्जन में भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इन्हीं इन्हीं छिद्रों से ही जो आपका जो है वाटर बाहर निकलता है, पानी बाहर निकलता है। तो उम्मीद करता हूँ कि स्टोमेटा का स्ट्रक्चर कैसा होता है ये आपको समझ में आ गया। आप लोग देख सकते हो कि ये जो गार्ड सेल है इसके दोनों तरफ़ में जो आपका यहाँ पे कंपेनियन सेल यानी कि सहायक कोशिकाएँ भी होती हैं, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये आपको समझ में आ गया। अब चलिए जानते हैं हम लोग विषमपोषी पोषण क्या होता है, ठीक है। तो विषमपोषी पोषण के बारे में एक सेकेंड अभी आपको मैं समझा देता हूँ। चलो देखो, विषमपोषी पोषण तो क्या होता है ये मैंने अभी समझा दिया था। देखो विषमपोषी पोषण जो है तीन तरह के हो सकते हैं, प्राणी समपोषी पोषण हो सकता है, दूसरा जो है आपका मृतजीवी पोषण हो सकता है और तीसरा जो है आपका परजीवी पोषण हो सकता है। तो तीनों को जानते हैं क्या होता है। सबसे पहले देखते हैं हम लोग प्राणी संपोषण। तो इसमें जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ का अंतर्ग्रहण करता है और उनका पाचन अपने शरीर के अंदर करता है, जैसे कि अमीबा हो जाएगा और मानव हो जाएगा। दूसरा है आपका मृतजीवी पोषण। इसमें ध्यान रखो कि मृतजीवी जो है अपना भोजन मृत जीवों यानी मरे हुए जीवों के शरीर और सड़े गले अकार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करते हैं, जैसे कि फफूंद हो जाएँगे, ठीक है, कवक हो जाएँगे। तो ये सभी जो है मृतजीवी पोषण होते हैं, मृतजीवी पोषी मृतजीवी जीव होते हैं, या फिर ये कह सकते हैं कि ऐसे जीव जो है मृतजीवी पोषण करते हैं। और तीसरा है आपका परजीवी पोषण। तो इसमें बता सकते हैं कि परजीवी अन्य जीवों के शरीर के अंदर या बाहर रहकर उनको बिना मारे ही उनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो ऐसे जीव जो है परजीवी कहलाते हैं और ऐसा पोषण जो है परजीवी पोषण कहलाता है। जैसे कि अमरबेल का पौधा हो जाएगा, जू हो जाएँगे जो कि हमारे शरीरों में होते हैं, फीता कृमि हो जाएँगे, ठीक है। तो ये सभी जो है परजीवी होते हैं। अब इसके बाद हम लोग जानेंगे अमीबा में पोषण कैसे होता है, ठीक है। तो अमीबा एक सरल जीव होता है जो कि एक ताजे पानी का जीव है और वो जो है एक कोशिकीय जीव है और वो जो है एक प्रोटोजोआ है, वो कह सकते हैं कि प्राणी समपोषी जीव होता है। तो इसके अंदर में किस प्रकार से पोषण होता है ये बातें आप लोग समझो, ठीक है। तो देखो इसमें एक्चुअली क्या होता है, यहाँ पे ध्यान समझना। सबसे पहले क्या होता है कि देखो इसका तो ये मैं डायग्राम के, एक सेकेंड रुक जाओ, थोड़ा सा कलर चेंज कर देते हैं। चलो ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो है एक अमीबा हो गया, ओके। अब क्या होता है कि इस अमीबा का जो स्ट्रक्चर है आप तो जानते हो कि हमेशा बदलते रहता है, क्योंकि ये जो है पदाभ यानी कुटपाद जो है बनाता है, बिगाड़ता है, ठीक है। तो होता क्या है कि अमीबा के पास में जैसे ही भोजन का कण आता है तो इसके बॉडी में जो है सेंस होता है और फिर ये क्या करता है कि जिस बॉडी के हिस्से से भोजन का कण नजदीक रहता है उधर के बॉडी के हिस्से को जो है वो भोजन के दोनों तरफ से घेरना स्टार्ट कर देता है। तो इस तरीके से ये जो है उंगली के जैसा स्ट्रक्चर बाहर की तरफ निकालता है, जिसको हम लोग पदाभ बोलते हैं। और फिर क्या करता है कि भोजन को घेरते जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भोजन को ये क्या कर रहा है, ये जो है दोनों अपने पदाभ यानी कि कुटपाद के माध्यम से भोजन को जो है घेरना स्टार्ट कर दिया है। जब ये अपने कोशिका झिल्ली के माध्यम से जब घेरना स्टार्ट कर देता है तो फिर क्या करता है, लास्ट में जो दोनों पदार्थों को आपस में जोड़ लेता है और इस तरीके से क्या होता है कि उसके सेल मेम्ब्रेन यानी कोशिका झिल्ली का एक भाग जो है भोजन के चारों तरफ़ से घेर करके और एक थैलीनुमा संरचना में बंद कर लेता है भोजन को कुछ पानी के साथ में, और दूसरा जो इसका कोशिका झिल्ली था वो आपस में जुड़ करके शरीर का जो है इसका बाहर का सतह बना देता है। तो इस तरीके से अब क्या होता है, जैसे यहाँ पर ध्यान समझो, ये जो है आपका कोशिका झिल्ली भोजन को चारों तरफ़ से घिर करके और एक जो है फ़ूड रिक्तिका मतलब कि फ़ूड वैक्यूल्स या फिर कह सकते हैं खाद्य रिक्तिका बना लिया जो कि शरीर के इसके अंदर रह गया, और दूसरा जो इसका मेम्ब्रेन है सेल मेम्ब्रेन वो जो है बाहर से एक दूसरे से जुड़ करके और फिर जो इसके बॉडी का आउटर सरफेस बना लिया। इस तरीके से भोजन को ये अंतर्ग्रहण कर लिया, ठीक है। अब क्या होगा, यहाँ पे डाइजेशन होगा, डाइजेशन होने के बाद से क्या होगा कि ये डाइजेस्टेड फ़ूड का यूज़ करेगा और अनडाइजेस्टेड फ़ूड को कहीं एक जगह पर अपने शरीर की सतह पर क्या करेगा कि छिद्र बनाएगा और उससे जो इसको बाहर निकाल देगा। तो इस तरीके से अमीबा में पोषण होता है। उम्मीद कर रहा हूँ कि ये आपको जो है बेहतर तरीके से समझ में आ गया है। पैरामीशियम में भी कुछ इसी तरीके से होता है। पैरामीशियम में क्या होता है कि उसके पूरे शरीर पर ही जो है, पैरामीशियम में अगर बात करेंगे, जैसे मान लो कि ये जो है आपका एक मैं पैरामीशियम का ड्राइंग बना रहा हूँ, तो ये एग्जाम्पल के तौर पे जो है आपका पैरामीशियम होगा। थोड़ा सा सटीक नहीं बन पा रहा है क्योंकि माउस पर दिक्कत होता है, आप तो जानते ही हो। तो ये एक पैरामीशियम हो गया, ओके। इसके शरीर पे क्या होता है कि बहुत सारा जो है आपका सीलिया होता है, यानी कि पदाव होता है, ठीक है। अब ये सीलिया क्या करते हैं कि इसके रास्ते में जितने भी फ़ूड आते हैं ना, उन सभी फ़ूड को ये क्या करता है कि स्वीप करता है, बहारता है, उसको जो है आपका किधर की तरफ़ में, तो साइटोस्टोम नाम का जो है एक इसका फिक्स जगह होता है भोजन करने के लिए, जो कि आपका मैं बता दे रहा हूँ कि कहाँ पर है। देखो ये जो है आपको पोर्शन जो दिख रहा है ना, ये वाला पोर्शन आपका साइटोस्टोम है, ठीक है। तो इस साइटोस्टोम की तरफ़ में क्या करता है कि फ़ूड को जो है ये इधर की तरफ़ में धक्का दे दे करके और इकट्ठा करता है, और फिर क्या करता है साइटोस्टोम से जो है वो भोजन अंदर जाता है, ठीक है। और फिर जो है वो जा करके और फिर यहाँ पे फ़ूड वैक्यूल बनता है, और फ़ूड वैक्यूल जो है आपका इसके बॉडी में एक तरह से दूसरे जगह तक ट्रांसफ़र होता है, और इन्हीं के दौरान में जो है आपका भोजन का डाइजेशन भी हो जाता है और शरीर में एब्जॉर्ब भी कर लिया जाता है। उसके बाद से अनडाइजेस्टेड फ़ूड को एक जगह से बाहर निकाल दिया जाता है, जिसका नाम है साइटोप्रोक्ट। तो ये नाम आप लोगों को ध्यान रखना है। ये दोनों ही जो है प्रोटोजोआ होते हैं और दोनों एक कोशिकीय जीव हैं, दोनों जो है ताजे पानी में रहते हैं। तो अभी आपने देखा कि सरल जीवों में किस प्रकार से जो है पोषण की प्रक्रिया कंप्लीट होती है, और इसके बाद जो है मैं मनुष्य में पढ़ाऊँगा आप लोगों को अगले क्लास में, एक्चुअली पढ़ाना नहीं रिवीजन कराऊँगा आप लोगों को अगले क्लास में, ठीक है। So thank you very much.